Online fraud के एक नया के समने आया है जब इंदौर के एक software engineer के account से करीब सवा 2 लाग के चोड़ी हो गई ये चोड़ी remote device control lab के थुरू हुई है ये incident तब हुआ जब वो online food order करने गया और तब उसने देखा कि उसके पिछले transaction में करीब 260 रुपे एक्स्टा कटे हुए और इसके clarification के लिए उसने payment gateway company के customer support को call किया था उसके ठीक दो दिन के बाद उसे एक बंदे का call आया जिसने कहा कि वो payment gateway company का customer executive है और उसने promise किया कि वो उसे 280 रुपे जो है वो refund करा देगा उसने कहा कि उसके यहां कुछ server issues चल ला है तो अगर आपको यह app download कर लेते हैं तो उस app के थुरू आपको help करेगा कि आपका पैसा refund हो जाए और उसने उससे एक application download करवाया और उसके बाद उस application में login करवाके उससे उसके application का key मांग लिया जो key उसने share किया था वो login की था जैसे उसने key share किया उसके मन में doubt आया तो उसने अपने bank में call किया कि उसके account को block कर दिया जाए bank ने गलती कर दी bank ने उसका debit card तो block किया पर उसके net banking और mobile banking ब्लोक नहीं किया कल होके जब उसने अपने account का detail देखा तो उसके account से 15 transactions हुए थे और उसके account से करीब सवा 2,0,000,000 चोरी हो गए थे पिछले कुछ महिनों में बहुत सारे bankों ने इस तरह के transaction के लिए सचित किया है जिसमें जो fraudsters होते हैं वो आपके mobile पे या आपके system पे unauthorized access करके आपके साथ fraud कर लेते हैं इसमें Reserve Bank of India शामिल है SBI शामिल है ICICI, HDFC इन सबों ने अपना अपना जो एक data जारी किया था जिसमें बताया है कि इस तरह के fraud हो रहे हैं और आपको इसके लिए सचित रहना चाहिए bankों ने especially एक application का नाम लिया था जिसका use जादा हुआ जिसका नाम है AnyDisk यह बहुत अच्छा application है और IT companies में यह generally use होता है इसको बहुत सारी कंपनिया यूज करती है जब remotely एक user को दूसरे user का system use करना होता है और इस अच्छे application का जो fraud है वो गलत इस्तमाल करके आपके system या आपके mobile पे access करते हैं इसका example अगर आपको समझना है तो अप इस तरह से समझे है कि जैसे WhatsApp एक बहुत अच्छा application है लोगों से जूड़ने का उनको message करने का उनसे contact मिड़ाने का लेकिन उसको use करके fake news को फैलाया जा रहा है इसी तरह से इस application को use करके fraud किया जा रहा है इस तरह का fraud में कुछ important बाते हैं जो आपको ध्यार में रखने चाहिए जैसे कि कोई भी fraudster है जब आपको वो call करता है तो वो pretend करता है कि वो किसी bank से call कर रहा है या bank का कोई customer के executive है उसके बाद वो आपका confidence जीतने के लिए आपका नाम verify करता है आपका phone number verify करता है आपका date of birth verify करता है तो आपको confidence हो जाता है कि वो bank से ही call कर रहा है fraudster आपको कुछ ऐसा कहके डराने के कोशिश करेगा कि अगर आप उसका बात नहीं माने और immediately act नहीं किये तो आपका account ब्लोग हो जाएगा या आपका card block हो जाएगा वो किसी तरह आपको convince करेगा कि आप उसका जो instruction उसको मान लेजे तो आपका account safe रहेगा या अच्छे से रहेगा ब्लोग नहीं होगा और वो आपको convince करेगा कि आप application download कीजिए और application download करने के बाद उसके साथ key share कीजिए ये जोरी नहीं है कि वो any disk app के ही use करेगा वो किसी और app का भी use कर सकता है जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे और वो उसके बाद से क्या कहेगा कि उसमें अगर app code आता है तो आपको app code share कर निकले कहेगा अगर उसमें login की आता है आपके device के साथ आपको बस एक बात का ख्यार लगना है कि कभी भी आपको किसी तरह का issue होता है अगर customer care executive से आपका बात होता है तो कभी भी वो आपको कोई भी application download नहीं करवाएगा किसी भी refund process के लिए या किसी भी ऐसा जो monetary issue है या किसी तरह banking issue आता है उसके लिए आपको application download करवाने के जोरत नहीं होती है उसके अलावा अगर कोई भी key होता है या कोई भी OTP आपके पास आता है वो सब आपकी private चीज होती है कभी भी उसको किसी दूसरे के साथ share नहीं करना चाहिए इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद दोस्तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह एक नए तरह का online fraud है जिसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं है तो जितना आप ज़्यादा शेयर करेंगे उतना आप लोगों को अफगत कराएंगे लोगों को बताएंगे इस fraud के बारे में दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इससे लाइक और शेयर कीजिए अगर आपने हमारा चैनल यह टेक्निकल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और फिर बेलागें दबाईएं